पीएम गति शक्ति के इक्यावन हजार करोड़ की छह और इंफ्रा परियोजनाओं को मिली मंजूरी, देश के कई राज्यों को मिलेगा लाभ। केंद्र सरकार जल्द लाएगी डिजिटल इंडिया बिल का मसौदा, साइबर क्राइम पर नकेल कसने की तैयारी। साल के अंत तक नेशनल हाईवे होगा गड्ढा मुक्त, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किया दावा, कहा इंजीनियरिंग के छात्र करेंगे रोड सेफ्टी ऑडिट। स्वदेशीकरण के कारण भारतीय वायुसेना पर रूस यूक्रेन संघर्ष का असर नहीं, एयर मार्शल विभास पांडे का बड़ा बयान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कामों से खुश मुसलमानों ने तारीफ के बड़े कसीदे, कहा जो बदलाव हुआ पहले कभी नहीं देखा। संसद के विशेष सत्र का एजेंडा और फाइल नोटिंग की कॉपी देने से मोदी सरकार का इनकार, मकसद पर रहस्य और गहराया। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने सोनिया राहुल पर साधा निशाना, कहा राजस्थान की दुष्कर्म की घटना पर क्यों है चुप। विशेषज्ञों के अनुसार आतंक पर कुछ देशों का रवैया दोहरा, मिलकर नहीं लड़े तो सबके लिए समस्या बनेंगे खालिस्तानी, विदेश मंत्री एस जयशंकर का बड़ा बयान। अमेरिका ने 10 लाख से ज्यादा भारतीयों को दिए गैर अप्रवासी वीजा, 2019 के मुकाबले 20 प्रतिशत अधिक आवेदन। भारतीय कंपनियों में बढ़ रही महिला कर्मचारियों की संख्या आठ फीसदी नारी शक्ति के पास है सीईओ पद, जीपीटीडब्ल्यू की रिपोर्ट में आए सामने आंकड़े। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत चालीसवें स्थान पर, अभूतपूर्व संकट के दौरान कई देशों में हुआ नवाचार। चौवन साल पुराने संस्थान इसरो में हुए बदलाव के बाद दिख रहा असर, निजी भागीदारी और विदेशी निवेश पर रहेगा ध्यान। बसपा ने मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के नौ उम्मीदवारों की दूसरी सूची की जारी। राष्ट्रीय स्तर पर पहुंची आप और पंजाब कांग्रेस की लड़ाई, मल्लिकार्जुन खड़गे ने ली एंट्री, कहा अन्याय बर्दाश्त नहीं करेंगे। तेलंगाना विधानसभा चुनाव से पहले सीएम केसीआर को लगा बड़ा झटका, बीआरएस विधायक बेटे और पूर्व एमएलए के साथ कांग्रेस में हुए शामिल। सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने महिला आरक्षण बिल को लेकर बीजेपी पर साधा निशाना, कहा न जाने कब ये लागू होगा।